क्या challenge एक्सेप्ट करेंगे उमरान? क्या challenge एक्सेप्ट करेंगे उमरान? सबसे तेज गेंद फेंकने का मैदान में आएगा तूफान। Hello and very warm welcome to Sports Nest. मैं हूं आपके साथ श्रद्धा पांडे। देखिए, सबसे तेज गेंद कौन फेंकेगा, इसका कंपटीशन जो है लगातार चल रहा है। हर कोई एक दूसरे से तेज गेंद फेंकना चाहता है। umran malik हो, चाहे न्यूजीलैंड के लॉकी फर्ग्यूसन हो, चाहे वो Shoaib Akhtar. Shoaib Akhtar तो देखिए अब आप जानते हैं कि क्रिकेट से संन्यास ले चुके हैं, लेकिन पहले की अगर हम बात करें तो पहले Shoaib Akhtar का नाम भी इस लिस्ट में शामिल है। वहीं अगर हम प्रेजेंट टाइम में बात करें तो पाकिस्तान के हारिस रऊफ का नाम भी इसमें शामिल है। तो कई प्लेयर्स का नाम इस लिस्ट में शामिल है कि भैया कौन सबसे ज्यादा तेज गेंद फेंकेगा, किसकी रफ्तार सबसे ज्यादा होगी, किसकी रफ्तार ऐसी होगी जिससे बल्लेबाज जो है डर जाए, बिल्कुल थर-थर कांपने लग जाए। और अब umran malik को एक challenge आया है। अब आप सोच रहे होंगे किसने ये challenge दिया है, किस खिलाड़ी ने ये challenge दिया है। दरअसल umran malik को जो है पाकिस्तान से challenge आया है, लेकिन कैच इसमें ये है कि भैया ये challenge पाकिस्तान के खिलाड़ी नहीं बल्कि england के बॉलर ने दिया है umran malik को। अब आपको बता देते हैं कि भैया england और पाकिस्तान के बीच में टेस्ट मुकाबला चल रहा है। पहली, पहला जो टेस्ट मुकाबला है वो तो आ, england ने अपने नाम कर लिया था। दूसरे टेस्ट मुकाबले में Mark Wood ने जिस तरीके से पहले दिन में प्रदर्शन करके दिखाया था वो एकदम काबिलियत तारीफ थी। और इसी के बाद हम कह रहे हैं कि भैया umran malik के पास एक challenge खड़ा हो गया है कि भैया उनको अब जो है Mark Wood से भी ज्यादा आगे निकलना है। तो सबसे पहले आपको बताते हैं कि Mark Wood ने पहले ही दिन क्या कमाल करके दिखाया है, कितनी रफ्तार से उन्होंने जो है बॉल फेंकी है। पहले दिन पहले चार ओवर में Mark Wood, देखिए Mark Wood ने पहले चार ओवर के अपने स्पेल में क्या कुछ कमाल करके दिखाया था। देखिए पहली बॉल इन्होंने 156.6 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से फेंकी थी, जो कि सबसे फास्टेस्ट थी इस मैच की। उसके बाद देखिए बात करें हम दूसरी बॉल, तो दूसरा इनकी जो बॉल थी 155.1 किलोमीटर पर आवर की थी। तीसरी बॉल की बात करें तो तीसरी बॉल 154.6 किलोमीटर पर आवर की थी। उसके बाद अगर हम, हम चौथी बॉल की बात करें तो 154.3 किलोमीटर पर आवर की थी। देखिए अगर हम लास्ट बॉल की बात करें तो मतलब जो चार ओवर्स है उसमें जो हम पा-, पांचवी बॉल की बात करें तो 154 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से इन्होंने जो है बॉल फेंकी थी। तो Mark Wood ने देखिए भैया ऐसा तहलका मचाया था। अब umran malik के सामने पहाड़ जैसा challenge खड़ा हो गया है कि भैया इस रिकॉर्ड को उन्होंने तोड़ना है। इस स्पीड को, इस स्पीड को वन यानी 156 की जो स्पीड है इसको उन्होंने तोड़ना है। उमरान की मेहनत रंग ला रही है। देखिए उमरान ने जितनी मेहनत आईपीएल में करी थी उनकी वो मेहनत रंग ला रही है कि भैया उनका टी ट्वेंटी में भी डेब्यू हो गया था आयरलैंड के खिलाफ, उसके बाद ओडीआई में भी उनका डेब्यू हुआ अभी न्यूजीलैंड के खिलाफ, और पहला ओडीआई मेडन विकेट उन्होंने लिया था न्यूजीलैंड का ही। भैया बहुत शानदार वो मुकाबला था, उस मैच को देखकर लगा कि भैया umran malik अब फाइनली इनकी वापसी हो गई है, क्योंकि बीच में, क्योंकि टी ट्वेंटी में आपने देखा तीन मैच खेले दो विकेट चटकाए, उतना कुछ इंप्रेसिव नहीं था, लेकिन ओडीआईज में इन्होंने काफी अच्छा परफॉर्म करके दिखाया था। मेहनत इनकी रंग ला रही है। और आप जानते हैं वर्ल्ड क्रिकेट में सबसे ज्यादा तेज जिसने गेंद फेंकी है वो शोएब अख्तर है, जिन्होंने एक सौ इकसठ की स्पीड से भी ज्यादा की गेंद फेंकी है। तो अब उम्मीद करेंगे कि भैया umran malik इस रिकॉर्ड को तोड़े, क्योंकि एक इंटरव्यू में उन्होंने बोला था कि भैया मैं इस रिकॉर्ड को, शोएब अख्तर का जो रिकॉर्ड है इसको तोड़ने की भी पूरी पूरी कोशिश करूंगा। उम्मीद यही रहेगी कि भैया वो कोशिश उनकी सफल रहे। आईपीएल में भी हमने देखा कि 156 टू 157 की इन्होंने स्पीड से बॉल फेंकी थी, और अभी जब इनका डेब्यू हुआ था तो 153 से ऊपर की इन्होंने बॉल फेंकी थी। तो स्पीड के जादूगर, स्पीड के बादशाह इनको ऐसी ही नहीं कहा जाता। अब कमेंट्स के जरिए आप जरूर बताइए आपको क्या लग रहा है कि भैया ऐसी स्पीड इनकी और बढ़ती जाएगी, और क्या आपको लगता है कि umran malik एक, एक, एक टाइम में उस लेवल तक पहुंच जाएंगे कि भैया वो शोएब अख्तर का रिकॉर्ड भी तोड़ दे। अब चलिए कमेंट्स के जरिए आपने I am sure ये बता ही दिया होगा, लाइक भी कर दीजिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आती हो तो यार वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपना प्यार दीजिए, और Sports Nest चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है आपने, जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए।